Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ tari wala chicken की रेसिपी। अगर आपको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में चिकन बनाना है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि ये बहुत कम टाइम में बन जाता है और इसका टेस्ट भी बहुत लाजवाब है। तो आइए इसे बनाते हैं। तरी वाले चिकन बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है वन एंड हाफ के जी चिकन। तो ये पूरा चिकन है और यहाँ पे जो लेग पीस है इसके ऊपर मैंने कट लगा दिया है ताकि हमारा चिकन अंदर तक जूसी बने। और अभी मैंने यहाँ पे लिया है 750 ग्राम प्याज, जिसे मैंने स्लाइसेज में कट किए हैं। 25 से 30 यहाँ पे मैंने लहसुन की कलियाँ ली है, जिसका छिलका निकाल के मैंने यहाँ पे रखा है, और 2 इंच अदरक लिया है जिसके वो बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। यहाँ पे मैंने कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं, जिसमें 4 मैंने लाल मिर्च ली है, 3 तेज़पत्ता, 1 छोटी चम्मच जीरा, 2 बड़ी इलायची, 4 लौंग, 2 छोटी इलायची, थोड़ा सा मैंने दालचीनी का टुकड़ा लिया है, 20 से 25 काली मिर्च ली है, थोड़ी सी जावित्री ली है। इलायची जो है उसे आप थोड़ा सा खोल के ही रखें, नहीं तो वो तेल में उड़ सकता है फ्रेंड। अभी मैंने यहाँ पे एक बाउल ली है और ये मीडियम साइज का चम्मच लिया है, ये टीस्पून के साइज का है। और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ 3 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1.5 चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच यहाँ पे डाल रही हूँ काली मिर्च पाउडर, 1 चम्मच जीरा पाउडर। और अभी हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्स करके मसाले को एक साइड पे रख देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। अभी मैंने यहाँ पे लिया है Pressure Cooker और साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ कप ऑयल। ग्राम से देखें तो ये 100 ग्राम तेल है और यहाँ पे मैंने सरसों तेल का यूज किया है और साथ में जो खड़े गरम मसाले थे वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो तेल को हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, क्योंकि सरसों तेल से जो झांस निकलती है उससे जो नॉनवेज में टेस्ट आता है वो बहुत ही अच्छा होता है। साथ में यहाँ पे लहसुन भी मैंने ऐड कर दिया है और जो कटे हुए अदरक थे वो भी मैं ऐड कर रही हूँ और इसे मैं थोड़ा सा भून लूँगी। और अभी ये थोड़ी सी भुन चुकी है तो इस टाइम पे जो हमने प्याज कट करके रखा है वो हम इसमें ऐड करेंगे और इसे हम थोड़ा सा भुनेंगे। तो हमें इसे बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, इसे आप 2 से 3 मिनट हाई फ्लेम पे भुनें।
क्योंकि जब आप प्याज को बहुत ज़्यादा भूनते हैं तो वो बहुत जल्दी गलता नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं इसे थोड़ी थोड़ी देर पे चला रही हूँ और यहाँ पे चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और ये प्याज हमारा भुन चुका है। तो इस टाइम पे जो हमने मसाले को मिक्स करके रखा था वो हम इसमें ऐड करेंगे। अभी हम गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और दो से तीन मिनट तक इसे भून लेंगे। हमें ऐसा नहीं है कि इसे बहुत ज़्यादा भूनना है अभी खुले में। और अभी दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करें क्योंकि हमें चिकन भी इसी में ऐड करना है। और अभी मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और मिक्स करने के बाद हम कुकर को बंद करेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो सीटी आ गई है और प्रेशर भी ख़त्म हो चुका था तो मैंने इसे ओपन किया है। और यहाँ पे आप मसाले का कलर देख सकते हैं कि कितना अच्छा सा आ चुका है। और अभी मैं इसे प्रेस करके दिखाती हूँ कि जो हमारा लहसुन और प्याज है वो पूरी तरह से गल चुका है तो मैं इसे चम्मच से मिक्स कर दूँगी। अगर आप प्याज को बहुत ज़्यादा भून देते तो ये फिर ऐसे नहीं गलती थी। और यहाँ पे ये अच्छे से भून चुकी है, गल भी चुकी है तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ चिकन। चिकन को ऐड करने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स करें। चिकन यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो चुकी है, मसाला अच्छे से कोट हो चुका है तो इस टाइम पे हम कुकर को बंद करेंगे और यहाँ पे हाई फ्लेम पे एक विसल आने देंगे और उसके बाद जब प्रेशर अपने आप ख़त्म हो जाए तो इसे आप ओपन करें और अभी हम इसे अच्छे से एक बार फिर से चला लेंगे। इस टाइम पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो बड़े साइज़ का टमाटर जिसे मैंने पीस लिया है। आप चाहें तो कट करके भी डाल सकते हैं। और इसे भी डालने के बाद मैं अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ और अभी हमें फिर से कुकर को बंद करना है और एक विसल फिर से आने देना है। इस टाइम पे आप गैस की फ्लेम को हाई रखें और ऐसे ही हमें तीन से चार बार करना है। और यहाँ पे मैंने फिर से इसे ओपन किया है और आप देख सकते हैं कि हमारा जो चिकन का कलर है वो चेंज हो चुका है। तो मैंने तीन से चार बार ऐसे ही विसल आने के बाद इसे खोल के भुना है और यहाँ पे अभी मैं ऐड कर रही हूँ दो छोटी चम्मच चिकन मसाला, साथ में एक मुट्ठी भर के हरा धनिया ऐड किया है। और अभी हम कुकर के ढक्कन को पूरी तरह से बंद नहीं करेंगे, बस ऊपर से रखेंगे और पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे इसे ऐसे ही पकने देंगे। तो आप देखेंगे कि सारा तेल ऊपर आ जाएगा।
और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, पाँच मिनट हो चुके हैं और मैंने इसे ओपन किया है। हमारा चिकन बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी, साथ में मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। और बस हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो चिकन को ऐसे भी फ्राई खा सकते हैं, लेकिन मैं आज तरी वाला चिकन बना रही हूँ तो इसमें पानी भी ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी ऐड किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो नॉर्मल ग्लास होते हैं हमारे घर में, मैंने उसी से पानी ऐड किया है। और बस इसे ऐसे हल्का सा मिक्स कर दें और इसे हाई फ्लेम पे एक सीटी आने दें। यहाँ पे पानी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं, जितनी ग्रेवी आपको चाहिए। एक सीटी आ चुकी थी और इसका प्रेशर भी निकल चुका था तो मैंने इसे ओपन किया है। और यहाँ पे आप चिकन के कलर को देख सकते हैं कि ये हमारा चिकन पूरी तरह से रेडी है। और ये देखिए कितने अच्छे से ये अंदर तक पक चुका है और एकदम अंदर तक इसमें ग्रेवी जा चुकी है। तो आप इस तरी वाले चिकन की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.